पियल पुन्या जी, मोतिलाल वोरा जी, भुपेश बगेल जी, तामरद्वाज साहू जी, टी एस सिंग्देव जी, रविंद्र चौबे जी, मुहम्मद अक्बर जी, अनिला भेडिया जी, गुरु रुद्र कुमार जी, शिव डहरिया जी, चाया वर्मा जी, स्टेज पे हमारे सारे नेता, प्यारे कारे करता, भाईयों और बैनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, रात का समय है, आप दूर-दूर से मेरी बात सुनने आए, इसके लिए दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद, यह नारा अब चल गया है, अब यह मतलब जहां भी जाओ, जहां भी जाओ, बस चौकिदार बोलो जवाब मिलता है, देखो, चौकिदार, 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 तो जहां भी हिंदुस्तान में, केरल में, चतिसगड़ में, आंधरा, तलंगाना, करनाटक, टमिलनाडू, जहां भी आप जाओ, चौकिदार शब बोलो जवाब मिलता है, चौर है, और पहले नारा था, अच्छे दिन आएंगे, पांच साल में, हिंदुस्तान ने, चौकिदार की सचाई देख ली, हर मीटिंग में पहले कहते थे, पंद्रा लाक रुपे बैंक अकाउंट में डालूंगा, चौकिदार बनाओ, चौकिदार बनाओ, पंद्रा लाक बैंक अकाउंट में, दो करोड युवाओं को रोजगार दूँगा, किसानों को सई दाम, कर्जा माफ, जो भी आप सुनना चाहते हो, मैं कहे दूँगा, मगर पहले प्रधान मंत्री बना दो, अब दूसरी तरफ देखिए, 36 गड़ में चुना हुआ, हमने आप से मन की बात नहीं कि, मैंने भाशन में, बगेल जी ने, सिंग्दियो जी ने, साहु जी में भाशन में, ये नहीं का गई, मेरी मन की बात सुनो, हमने काम शुरू किया, 36 गड़ का एतिहासिक मैनिफेस्टो बनाया, हम आपके पास आए, और हमने आप से पूछा भाईया देखिए, आपके मन में क्या है, दर्ध है, तो क्यूं है, क्या चाथते हो आप, आपकी सरकार बनेगी, आप हमें बताओ, हमें आपके लिए क्या करना है, लाखों लोगों से हमने बात चीत की, छोटे दुकानदारों से, किसानों से, मजदूरों से, युवाओं से, माताओं बहनों से, 36 गड़ के सब लोगों से हमने, सवाल पूछा, आप अपनी सरकार से चाहते क्या हो, और 36 गड़ ने हमें, दो तीन जवाब दिये, 36 गड़ के किसानों ने कहा, देखिए, आप हमारा कर्जा माफ कर दीजिए, धान के लिए 2500 रुपए, अच्छा, वहाँ पे, टाटा की जमीन है, बहुत साल पहले उन्होंने ली थी, बस्तर के आदिवासियों की जमीन है, उन्होंने वहाँ पे इंडस्ट्री नहीं बनाई, वो जमीन आप आदिवासियों को वापिस दे दीजे, आपने बताया हमें, हमने आप से पूछा, आपने बताया, और फिर हमारे भाशनों में हमने बोला, सबने, सरकार आएगी, तो धान के लिए साही रेट मिलेगा, कर्जा माफ होगा, आपकी जमीन आपको वापिस मिलेगा, नरेंदर मोदी जी ने कहा, पॉंग्रेस पार्टी जूट बोल रही है, पैसा कहां से आएगा, हर स्टेट में, मद्यप्रदेश, 36 गार राजित है, पैसा कहां से आएगा, कैसे हो सकता है किसान का कर्जा माफ? और हमने कहा कि, दस दिन में होगा, दस दिन में होगा, दो दिन में हो गया, अब देखिए एक तरफ, जूट के बाद, जूट, जूट के बाद, जूट, जूट के बाद, जूट, जूट, दूसरी तरफ, ठीक है, हम उतने बड़े सपने नहीं देते आपको, पंद्रा लाग नहीं बोलेंगे, मगर जो आप हमारे स्टेज से सुनोगे, चाहे राहुल गांधी हो, बगेल जी हो सिंग्देव जी हो, साहू जी हो हमारे कोई भी नेता हो जो आप यहां से सुनेंगे वो हमारी गैरेंटी है और जो हम नहीं कर पाएंगे हम आपको बता देंगे मैं आपको इस्टेट से अभी बता देता हूँ कि अगर आप चाहें भी और आप मेरे उपर जितना भी दबाव डालना चाहो डालो मैं पंद्रा लाक रुपए हर बैंक अकाउंट में नहीं डाल सकता हूँ मैं आपको सीधा कह दूँगा अब आपको अच्छा लगे ना लगे मैं नहीं जानता मैं आपको दिल की बाद सीधा कह दूँगा पंद्रा लाक रुपए नहीं हो सकता पांच माहीने पहले मैंने कॉंग्रेस पार्टी के ठिंक टैंक को बुलाया एकॉनमिस को बुलाया चाहे पिलाई उनसे मैंने कहा देखिए नरेंद्र मोधी जी ने 15 लाक रुपए हर बैंक अकाउंट में डालने की बात की है 15 लाक रुपए हर बैंक अकाउंट में डालने की बात की है हिंदुस्तान के गरीब लोगों ने एक सपना देखा नरेंद्र मोधी ने सपना दिखाया कि हाँ हिंदुस्तान की सरकार गरीबों के बैंक अकाउंट पर पैसर डाल सकती है सपना देखा मैंने कॉंग्रेस पार्टी के तिंग टैंक से कहा है मैं वो 15 लाग तो नहीं दे सकते हैं मगर मैं आपसे एक नंबर चाहता हूँ जूट मत बोलिये मुझसे थियरी नहीं चाहिए, किताब नहीं चाहिए, नंबर चाहिए कौन सा नंबर चाहिए मुझे वो नंबर चाहिए जितने रुपए मैं हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में डाल सकता हूँ अच्छा कितने लोगों के BANK ACOUNTS में डालना चाहते हैं पैसा मैं हिंदुस्तान के बीज प्रतिशत सबसे गरीब लोगों के BANK ACOUNTS पैसा डालना चाहता हूँ नहीं आप, सुनिये, कहते हैं हिंदुस्तान के 20 प्रतिशत सबसे गरीब लोग, मतलब 25 करोड़ लोग मैंने का हाँ मतलब 5 करोड़ परिवारों के बैंक अकाउंट में आप पैसा लाना चाहते हो या आप कैसी बात कर रहे हो मैंने उच्छा आपने अनिलंबानी का नाम सुना है उसके बैंक अकाउंट में 35 45 चरोड़ रुपय जा सकता है पांच लाग पचास हजार करोड रुपया माफ हो सकता है तो फिर हिंदुस्तान के गरीब लोगों के बैंक अकाउन पे पैसा क्यों नहीं जा सकता मैंने उनसे कहा आप मुझे नंबर दो चार महीने पांच महीने आपके पास दुनिया के सबसे बहतर एकॉनोमिस से पूछो मनमौन सिंग्जी से जाके पूछो जिस से पूछना है पूछो मगर चार महीने में मुझे नंबर दो चार महीने बाद आते हैं शितामरम जी ने सफेद काज़स पे नंबर लिखा 72,000 मैंने कहा यह क्या है 72,000 6 महीने के 72,000 10 साल के 15 साल के और कितने लोगों के बैंक अकाउंट में कहते हैं 72,000 रुपे साल के 5 करोड महिलाओं के बैंक अकाउंट में 25 करोड लोगों को नियाई योजना का फाइदा होने वाला है और यहां जो हमारे भाई बैठे हैं पुर्ष बैठे हैं मैं आपको मुझे गुस्सा मत हुए मगर पैसा महिलाओं के बैंक अकाउंट में जा रहा है 72,000 गरीबी पे वार यह है कॉंग्रेस पार्टी का गरीबी पे सर्जिकल स्ट्राइक हम गरीबी को अब हिंदुस्तान से मिटाने जा रहे हैं अगर नरेंद्र मोदी 15 लोगों को पूरा का पूरा पैसा दे सकता है तो हम नरेंद्र मोदी जी को बताएंगे कि हम उन से पैसा लेकर अनिलम्बानी जैसे चोरों से पैसा लेकर हिंदुस्तान की महिलाओं को देंगे अब नियाय योजना से नियाय योजना से एक और फायदा होगा नरेंद्र मोधी जी ने नोट बंदी की गबबर सिंग टैक्स छोटे दुकानदार छोटे बिजनस वाले मिडल साइज बिजनस वाले नश्ट हो गए बेरोजगारी हुई 45 साल से सबसे जादा बेरोजगारी आज क्यूं हुई मैं थोड़ा आपको बताना चाहता हूँ जैसे ही नरेंद्र मोधी जी ने आपके जेब में से पैसा ने काला गरीमों के जेब में से पैसा ने काला किसानों के जेब में से पैसा ने काला जो आप खरीदते थे शर्ट, पैंट, जूते आपने खरीदना बंद किया जैसे ही आपने खरीदना बंद किया वैसे हिंदुस्तान की फैक्टरियों ने माल बनाना बंद किया जैसे हिंदुस्तान की फैक्टरियों ने माल बनाना बंद किया फैक्टरियों ने युवाँ से कहा तुम्हारी अब यहां जरूरत नहीं है तुम अब बेरोजगार हो और ब साल के 72 हजार रुपै जैसे ही ये पैसा हिंदुस्तान के 36 गड़ के गरीब जनता के जेब में जाएगा वैसे ही ये लोग माल खरीदना शुरू करेंगे जूता शर्ट पैंट टूथ पेस्ट साबून खरीदना शुरू करेंगे जैसे ही ये खरीदना शुरू करेंगे हिंदुस्तान की फैक्टरियां माल बनाना शुरू करेंगे जैसे ही माल बनाना शुरू करेंगे फैक्टरियों में युवाओं को आपके बेटें को बेटियों को रोजगार मिलना शुरू हो जाएगा मतलब नियाई योजना सिर्फ गरीबों के बैंक अकाउन में पैसा नहीं है नियाई योजना हिंदुस्तान की अर्ध विवस्ता को जंप स्टार्ट करने का तरीका है जैसे ट्रैक्टर में ट्रक में पेट्रोल डाला जाता है पर चावी गुमाई जाती है हम हिंदुस्तान के अर्थ विवस्ता में पेट्रोल डाल रहे हैं डारेक्ट और जैसे वो पेट्रोल जाएगा हम चावी गुमाएंगे जटके से पूरा इंजिन स्टार्ट हो जाएगा लाकों युवाओं को 36 गार में हिंदुस्तान में रोजगार मिलेगा नरेद्र मोधी ने दो करोड की बात की मैं यहाँ दो करोड नहीं बोलूँगा नया योजना से लाकों युवाओं को फाइदा मिलेगा मगर मैं आपको यहाँ बता देता हूँ 22 लाग सरकारी नौकरियां आज खाली हैं हिंदुस्तान में जैसे मैंने आपको वाइदा किया था कि 10 दिन के अंदर कर्जा माफ हो जाएगा मैं यहाँ से स्टेट से कह रहा हूँ जैसे ही हमारी सरकार आएगी एक साल के अंदर 22 लाग नौकरियां हम आपको दे देंगे 10 लाग युवाओं को पंचायतों में रोजगार दिया जा सकता है 10 लाग युवाओं को हम पंचायतों में रोजगार दिलवा देंगे अब देखिए मोधी जी के एक और आदत है राफाइल हवाई जहाज UPS सरकार ने कहा हम राफाइल हवाई जहास खरीदना चाहते है HL हिंदुस्तान Aeronautical Limited Company उस हवाई जहास को बनाईगी Technology France की होगी HL सरकारी Company उसको बनाईगी आस्ते आस्ते HL हवाई जहास बनाना सीखेगी और फिर हिंदुस्तान में लड़ाकू विमान बनाने की Technology और Factory होगी नरेंदर मोधी बने प्रधान मंत्री France गए पहला काम France की राष्टपती से मिले कहते हैं वहिया देखो 526 करोड का हवाई जहास मत खरीदो 1600 करोड रुपए में हिंदुस्तान खरीदेगा आप 526 मत रेट रखो आप 1600 रेट रखो 126 हवाई जहास छोड़ो 36 हवाई जहास की बात करो और अनिलम्मानी को Contract दो HL से छीनो और वो ही हुआ अनिलम्मानी की जेब में चौकीदार ने 30,000 करोड रुपए आपका पैसा डाला अब मैं यहाँ क्यों कह रहा हूँ क्योंकि जो भी सरकारी कंपनियां है पुरे देश में जो भी Public Sector की कंपनियां है उन पर नरेंद्र मोदी आकरमन करते हैं उनका लक्ष है कि हिंदुस्तान का पूरा का पूरा Public Sector प्राइवेटाईज हो जाए अने लंबानी जैसे चोरों के हाथ में चला जाए और हम ये कभी होने नहीं देंगे और यहाँ जो वर्कर्स काम करते हैं उनका हम Pay Revision करके दिखा देंगे जो नरेंद्र मोदी जी ने नहीं किया है युवाओं को 36 गर के युवाओं को मैं कहना चाहता हूँ Manifesto बनाते हुए हमने आप से देश के युवाओं से सवाल पूछा हमने आप से पूछा आप चाहते क्या हो क्या करा जा सकता है आपके लिए और आपने हमें बताया देखिए जब भी हम छोटा बिजनेस खोलना चाहते है हमें सरकारी ओफिसे से पर्मिशन लेनी पड़ती है एक डिपार्टमेंट से नहीं अलग-अलग डिपार्टमेंट से हर डिपार्टमेंट में जाना पड़ता है पर्मिशन लेनी पड़ती है पंदरा बीज डिपार्टमेंट पे जाते हैं छे साथ महीने लग जाते है पूरा का पूरा समय जाया हो जाता है टाइम जाया हो जाता है बिजनस खुलता ही नहीं है इसके बारे में आप कुछ कीजिए हमने किया आपकी आवाज सुनी मैनिफेस्टों में हमने लिख दिया हिंदुस्तान के किसी भी युवा को अगर छोटी कमपनी कोलनी है मिडल साइज कमपनी कोलनी है किसी से कोई पर्मिशन लेनी की ज़रूत नहीं तीन साल के लिए आप काम शुरू करो हिंदुस्तान के युवाओं को रोजगार दो बैंक का पैसा हम आपको देंगे अने लंबानी से छीन कर आपको देंगे और तीन साल आपको इपर्मिशन किसी से मतलो तीन साल बाद जब आपका बिजनस मजबूत हो जाएगा 30-40 लोग आपके साथ काम करेंगे तब आप सरकार के डिपार्टमेंट के पास आईए कहिए भई यह हमारे पास बिजनस है हम आपस पर्मिशन चाहते हैं और अगर आपका बिजनस तीन साल में तियार नहीं हुआ तो कोई पर्मिशन लेनी की जरूरत नहीं फिर से कोशिश करो आपकी सोच है हमारी नहीं है आपने हमें बताया जैसे मैंने पहले बोला हम आपकी आवाज होना बनना चाहते हैं हम आपको अपनी मन की बाद नहीं बताना चाहते हैं हम आपकी मन की बाद किसानों की मजदूरों की, छोटे दुकानदारों की छोटे दुकानदारों से बात की हजारों छोटे दुकानदारों से कॉंग्रेस पार्टी ने बात की भहिया बताओ क्या चाहते हो गबबर सिंग टैक्स को बदलो हम GST चाहते हैं गबबर सिंग टाक्स नहीं चाहते हैं, ठीक है? 6 महीने के अंदर Congress Party गबबर सिंग टाक्स को GST में बदल देगी एक टाक्स होगा, कम से कम टाक्स होगा सरल टाक्स होगा यही बात हमने किसाने से पूछी 36 गड़ के किसाने से पूछा भाईया आपने हमें कहा था 36 गड़ में चुना हुआ आपने हमसे कहा कर्जम आफ करो ठीक है हमने कर दिया लोकसभा कर चुना हुआ अब बताओ क्या करे 36 गड़ के किसानों ने बताया और ऐसी चीज सिर्फ किसान बोल सकते देखिए हम प्लैनिंग करना चाहते है हिंदुस्तान का एक बज़ट बनता है क्यों नहीं हिंदुस्तान के दो बज़ट बने दो बज़ट मतलब दो बज़ट मतलब एक बज़ट नाशनल बज़ट बने और दूसरा बज़ट स्पेशल किसानों का बज़ट बने हमने गा ठीक है बहुत अच्छा इडिया है दो बजट बनेंगे एक नैशनल बजट बनेगा एक किसानों का बजट बनेगा और हर किसान को साल के शुरुआत में हम बता देंगे आपकी MSP कितनी बढ़ेगी आपको क्या रेट मिलेगा कितना कॉमपनसेशन मिलेगा अगर करजा माफ होगा तो कितना करजा माफ होगा फूड प्रोसेसिंग की कार खाने कहां लगेंगे फूड पार्क कहां लगेंगे स्टॉरिज फसिलिटी कहा लगाई जाएगी पूरा का पूरा हम साल के शुरुआत में आपको बता देंगे दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा आप अपनी प्लैनिंग करो दूसरी बात किसानों ने कही सवाल पूछा राहुल जी बताईए अने लंबानी जैसे चोर 45,000 करोड रुपए करजा ले जाते है और हम अकबार में पढ़ते है कि कभी वो अपने प्राइवेट हवाई जाज में गूम रहा है कभी वो लंडन जा रहा है वो पैसा नहीं लोटाता जेल नहीं जाता हम 20,000 रुपए लेते हैं कॉंग्रेस पार्टी जवाब दे रही है ये नहीं होगा कैसे नहीं होगा मैं बताता हूँ कानून बदला जाएगा 2019 में जैसे ही हमारी सरकार आएगी हिंदुस्तान के किसी भी किसान को 36 गर के किसी भी किसान को करज ना लोटाने के लिए जेल में नहीं डाला जा सकेगा तो ये मैं आपसे कहने आया था हम आपकी आवाज हैं जो आप हमें कहोगे हम आपके लिए करेंगे और अगर नहीं कर पाएंगे हम आपको बता देंगे देखो भई याप 15 लाग नहीं हो सकता है देश का नुकसान हो जाएगा 3,60,000 रुपए 5 करोड महिलाओं के बैंक अकाउंट में 5 साल में दिया जा सकता है हम वो कर देंगे मगर 15 लाग का जूट हम नहीं बोलें 2 करोड युवाओं को रोजगार हम नहीं दे पाएंगे मगर 9 योजना से लाखों युवाओं को रोजगार दे देंगे मगर 22 लाग जो रोजगार सरकारी नौकरियां खाली पड़ी है उनको हम भर के दे देंगे सच्चाई सुननी अब यहां आईए काम करवाना आब यहां आईए जूट सुनना आजाईए मोधी जी के पास सुनियों उनके भाषन और फिर कॉंग्रेस पार्टी को वोट दे दीजे हमारे जो वर्कर हैं 36 गड़ के अब देखो मैं पूरे बाकी प्रदेशों में घुमा हूँ मैंने पिछली मीटिंग में बोला यहां भी बोलना चाहता हूँ 36 गड़ के जो कॉंग्रेस पार्टी के वर्कर्स हैं बबर शेर हैं सब और पिछले चुनाव में एसेंबली इलेक्शन में आपने 70 प्रतिशत अपना दम लगाया और 70 प्रतिशत दम लगाया और आपने नतीजा देखा कॉंग्रेस पार्टी की स्वीप हो गई इस बार 80 परसेंट दम लगाये 11 की 11 सीट जाईएं आपसे आप सब आए दिल से आपका धन्यवाद रात का समय है इतने प्यार से आपने मेरी बात सुने आकरी बात मैं कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं को कहना चाहता हूँ आपके सामने कहना चाहता हूँ भगेल जी सिंग्द्यो जी, साहू जी पुनिया जी बाकी जो लोग है ये हमारी सेना है और आपके दरवाजे इस सेना के लिए हर वक्त खुले मिलने चाहिए और कॉंग्रेस पार्टी अपने वर्कर और अपने सपोर्टर की पूरी रक्षा करेगी कमजोर से कमजोर वर्कर की पूरा रक्षा करेगी और 36 गड़ की जनता के लिए 36 गड़ के युवाओं के लिए किसानों के लिए माताओं बहनों के लिए कॉंग्रेस पार्टी काम करेगी आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिन